Hello दोस्तों, Physics Wonderland यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। आज का जो हमारा लेक्चर है उसमें हम प्रश्नोत्तरी के बारे में चर्चा करेंगे, यानी कि Quiz के बारे में, जैसा लास्ट लेक्चर में हमने किया था, जिसमें उत्तल लेंस और अवतल लेंस से संबंधित प्रश्नोत्तरी होगी। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर प्रश्नोत्तरी। तो आज का लेक्चर है प्रश्नोत्तरी, यानी कि Quiz की हम। तो देखिए कैसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं उसी से बेस्ड। तो पहला क्वेश्चन है कि 30 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर फोकस दूरी, आज कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम टाइप की है। फोकस दूरी के उत्तल, के उत्तल लेंस, उत्तल लेंस के संपर्क, के संपर्क में 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी, फोकस दूरी, फोकस दूरी के अवतल, के अवतल लेंस, अवतल लेंस के संयोजन, के संयोजन, यानी कि इनका संयोजन किया गया, संयोजन से बने, से बने संयुक्त लेंस, बने संयुक्त लेंस, संयुक्त लेंस की फोकस दूरी, फोकस दूरी होगी, यानी कि संयुक्त लेंस की जो फोकस दूरी है वो क्या होगी, दूरी, फोकस दूरी होगी। ये पूछा गया है। ऑप्शन हमें दे रखे हैं। पहला ऑप्शन है हमारे पास 60 सेंटीमीटर, सेकंड ऑप्शन है माइनस साठ सेंटीमीटर, थर्ड ऑप्शन है 30 सेंटीमीटर और फोर्थ ऑप्शन है माइनस तीस सेंटीमीटर। यानी कि इनमें से कौन सा आंसर सही होगा कि दो लेंस हैं, एक तो उत्तल लेंस है और एक अवतल लेंस है, दोनों की फोकस दूरी हमें दे रखी है, दोनों का संयोजन किया गया और संयोजन के बाद जो संयुक्त लेंस है उसकी फोकस दूरी क्या होगी। तो देखिए सूत्र था, जब संयोजन करते हैं तो उसका आया था वन अपॉन एफ बराबर one upon F one plus one upon F two, ये फॉर्मूला था। तो इसमें हमें पता होना चाहिए कि उत्तल लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है और अवतल लेंस की फोकस दूरी ऋणात्मक। तो मान लिया कि एफ वन जो है वो उत्तल लेंस की फोकस दूरी है, कितनी है, 30 सेंटीमीटर, तो ये तो हो गई पॉजिटिव।
और एफ टू हमने मान लिया अवतल लेंस की फोकस दूरी है, तो ये किसमें होगी, माइनस में, ऋणात्मक में, तो माइनस बीस सेंटीमीटर। ये दोनों मान यहाँ इस सूत्र में रख देंगे तो ये आएगा वन अपॉन एफ बराबर वन अपॉन कितना है थर्टी, फिर प्लस वन अपॉन कितना मान है माइनस ट्वेंटी। ये माइनस यहाँ मल्टीपल करेंगे तो कितना आएगा one upon thirty minus one upon twenty, ये आ गया वन अपॉन एफ के इक्वल। अब इसका एलसीएम लें तो इसका एलसीएम कितना आ जाएगा सिक्सटी आ जाएगा, तो ये आएगा one upon F equals to LCM आ गया इसका सिक्सटी, तो ये थर्टी है, यहाँ से कैंसिल होकर के कितना आ गया टू, तो ये टू आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा माइनस थ्री आ जाएगा, तो कितना बच गया one upon F equals to minus one upon sixty, तो एफ इक्वल्स टू कितना आ जाएगा माइनस सिक्सटी सेंटीमीटर। तो ये एफ आ गया हमारा माइनस साठ सेंटीमीटर के इक्वल, यानी कि जो संयुक्त लेंस बना उस संयुक्त लेंस की फोकस दूरी कितनी होगी माइनस साठ सेंटीमीटर। तो इसमें ऑप्शन कौन से वाला है, ये वाला ऑप्शन सही होगा। तो इस प्रकार से अलग-अलग लेंस हमें दे रखे हैं, उनकी फोकस दूरी अलग-अलग हो तो संयोजन जब किया जाता है तो इस सूत्र का हम उपयोग करते हैं। इसमें ये ध्यान रखना है कि यदि उत्तल लेंस है तो धनात्मक चिन्ह यूज करेंगे और अवतल लेंस है तो ऋणात्मक चिन्ह का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन था जिसका आंसर कितना आया सिक्सटी सेंटीमीटर। तो इस टाइप की न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व कर लेंगे, दो चार प्रॉब्लम ऐसी हम सॉल्व कर लेते हैं तो जो डाउट होती है वो अच्छे से क्लियर हमें हो जाती है, तो घबराने की आवश्यकता नहीं है इसमें। दो चार ऐसा ही, अब वैल्यू है वो थोड़ी सी अलग यूज कर सकते हो आप, जैसे यहाँ तीस और बीस दे रखा है तो हमें पंद्रह और दस ले लें तो हमें पता लग जाएगा। दूसरा क्वेश्चन क्या है, सेकंड क्वेश्चन, एक उत्तल लेंस, एक उत्तल लेंस, नॉर्मली जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं न्यूमेरिकल बेस्ड वो उत्तल लेंस से संबंधित ही होते हैं। उत्तल लेंस की फोकस दूरी, फोकस दूरी हमें दे रखी है, फोकस दूरी दस सेंटीमीटर है। एक उत्तल लेंस है जिसकी फोकस दूरी दस सेंटीमीटर है, के सामने यानी कि उसके सामने बीस सेंटीमीटर, कितनी दूरी पर, बीस सेंटीमीटर की दूरी पर, बीस सेंटीमीटर की दूरी पर, दूरी पर वस्तु रखी है। क्या रखी हुई है, वस्तु रखी है। तो प्रतिबिंब, तो प्रतिबिंब, प्रतिबिंब की दूरी होगी, प्रतिबिंब की दूरी होगी। जैसा आपको बताया आज थोड़ा सा जो हम यहाँ क्विज वगैरह कर रहे हैं वो आंकिक प्रश्न न्यूमेरिकल से बेस्ड है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ऑप्शन दे रखा है इसमें पहला दस सेंटीमीटर, सेकंड ऑप्शन हमें दे रखा है बीस सेंटीमीटर, थर्ड ऑप्शन दे रखा हमें, थर्ड ऑप्शन तीस सेंटीमीटर, और फोर्थ ऑप्शन हमें दे रखा है चालीस सेंटीमीटर, ये हमें दिया हुआ है। तो देखिए इसमें हमें प्रतिबिंब की दूरी बतानी है, यानी कि v का मान निकालना है। तो जैसे पहले बताया था कि u, v और f का मान हमें जब यूज करना हो तो जिसका मान ज्ञात करना होता है उसको चिन्ह सहित नहीं रखा जाता है और जिसका मान दिया हुआ होता है उसको चिन्ह सहित हम उपयोग में लेते हैं। तो पहले तो सूत्र लिखें, क्या होता है, वन अपॉन एफ बराबर one upon V minus one upon U. ये होता है लेंस सूत्र, क्या बोलते हैं इसको, लेंस सूत्र। अब हमें दे रखा है उत्तल लेंस की फोकस दूरी दस सेंटीमीटर, तो उत्तल लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है, तो ये तो हो गया प्लस दस सेंटीमीटर। और u यानी कि उसके सामने वस्तु रखी है तो u किस में आती है, माइनस में, तो माइनस बीस सेंटीमीटर। तो f मिल गया, u मिल गया, तो इसमें v बच गया, v हम निकाल लें। तो यहाँ से वैल्यू रख दूं, वन अपॉन एफ कितना है दस बराबर वन अपॉन we, इसका चिन्ह नहीं रखना, फिर माइनस you का मान कितना है माइनस बीस, तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस हो गया, तो one upon ten equals to one upon V plus one upon twenty. ये इसको इधर लेके आएंगे तो प्लस का क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, तो यानी कि वन अपॉन we बराबर क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन we बराबर क्या आ जाएगा वन अपॉन टेन, और इसको भी इधर ले आएंगे तो क्या आ जाएगा one upon ten minus one upon twenty. LCM कितना आएगा, एलसीएम आएगा इसका बीस, ट्वेंटी आ जाएगा, वन अपॉन we बीस एलसीएम, तो ये दो पे कैंसिल हो गया, टू आ गया। ये कितना माइनस माइनस चिन्ह, ये वन पे आ जाएगा, तो टू माइनस वन कितना हो गया वन बच गया, तो वन अपॉन we कितना आ जाएगा वन अपॉन ट्वेंटी। तो यहाँ पर उल्टा कर देंगे इसको, तो v कितना आ जाएगा बीस सेंटीमीटर। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही है, यानी कि यदि उत्तल लेंस की फोकस दूरी दस सेंटीमीटर हो, उसके सामने बीस सेंटीमीटर की दूरी पर यदि वस्तु रखी हुई हो तो प्रतिबिंब की दूरी क्या होगी बीस सेंटीमीटर। अब इसी में यह भी पूछा जा सकता है कि यहाँ पर जो वस्तु है u का मान और v का मान बराबर आया हमारे पास, किसका मान u और v का, यानी कि वस्तु और प्रतिबिंब दोनों ही आकार में क्या है बराबर हैं। और बराबर कब होते हैं, जब वस्तु कहाँ रखी हुई हो टू एफ वन पर रखी हुई हो तो लेंस के दूसरी ओर टू एफ टू पर ही बनती है। तो इसमें ऐसा न दे करके ये भी दिया जा सकता है कि फोकस दूरी ये है, उसका u यानी कि वस्तु इतनी दूरी पर रखी हुई है, तो बताइए प्रतिबिंब कहाँ बनेगा। अब यहाँ तो आंकिक प्रश्न होगा, इसमें वैल्यू दे दे हमें, ये वैल्यू भी दे रखी है, लेकिन यहाँ पर ये न दे करके हमें ये पूछ लिया जाए कि बताइए प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, तो आंसर क्या आएगा v equals to twenty centimetre ही आएगा। तो इसके आधार पर हम क्या कह सकते हैं, इसके आधार पर हम ये कह सकते हैं कि वस्तु टू एफ वन पर रखी हुई है इस क्वेश्चन में, तो जो प्रतिबिंब बनेगा वो किधर बनेगा, लेंस के दूसरी ओर टू एफ टू पर बनेगा, क्योंकि दोनों के मान क्या आ रहे हैं बराबर, और बराबर कब आते हैं जब वस्तु कहाँ रखी हुई होती है, टू एफ वन पर रखी हुई होती है, ठीक है, लेंस के सामने, तो उस अवस्था में दूसरी ओर टू एफ टू पर बनती है। तो यहाँ हमारा जो क्वेश्चन था उसके अकॉर्डिंग आंसर ये होगा, लेकिन पूछने का तरीका बता रहा हूँ कि क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकता है। तो एक क्वेश्चन से ही दो क्वेश्चन हो जाते हैं यहाँ पर। अब अगला क्वेश्चन देखिए क्या है हमारे पास। आगे हम बात करें तो दो क्वेश्चन तो हो गए, आगे और बात करें क्योंकि न्यूमेरिकल में थोड़ा टाइम लगता है सॉल्व करने में, इसमें फॉर्मूले हैं सॉल्व करने में, लेकिन यदि आप सॉल्व करने लग जाओगे तो इंटरेस्ट हो जाएगा और इंटरेस्ट होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हम सॉल्व कर सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर थ्री दिया हुआ है पंद्रह सेंटीमीटर व तीस सेंटीमीटर फोकस दूरी, फोकस दूरी के उत्तल, के उत्तल लेंस, उत्तल लेंस संपर्क में, यानी कि संयोजन कर दिया, लेंस संपर्क में रखे हैं। कहाँ रखे हुए हैं? संपर्क में रखे हैं। तो संयोजन की फोकस दूरी होगी, तो संयोजन, तो संयोजन की फोकस दूरी होगी। अब दोनों ही उत्तल लेंस हैं, अब एक अवतल एक उत्तल नहीं है, दोनों ही उत्तल हैं। तो ऑप्शन इसमें दे रखा है, पहला ऑप्शन है पंद्रह सेंटीमीटर, सेकंड ऑप्शन है दस सेंटीमीटर, थर्ड ऑप्शन है बीस सेंटीमीटर और फोर्थ ऑप्शन हमें दे रखा है पच्चीस सेंटीमीटर। ये ऑप्शन दिए हुए हैं। तो क्या इसका रिजल्ट आने वाला, देखिए वही सूत्र वन अपॉन एफ बराबर one upon F one plus one upon F two, ये आ गया। अब दोनों ही उत्तल लेंस है, तो उत्तल लेंस के लिए फोकस दूरी धनात्मक होती है, तो दोनों मान में धनात्मक यहाँ पर रख दूं सीधा, तो वन अपॉन एफ बराबर कितना आ जाएगा, एक बटे पंद्रह प्लस एक बटे तीस आ जाएगा। तो एलसीएम कितना आ गया, एलसीएम तीस आ गया, तो ये टू हो गया प्लस वन, तो कितना हो गया three upon thirty, one upon F, तो ये थ्री से कैंसिल हो जाएगा, तो वन अपॉन एफ कितना आ जाएगा, एक बटे दस, तो एफ कितना आ गया दस सेंटीमीटर, यानी कि संयोजन की फोकस दूरी कितनी हो जाएगी दस सेंटीमीटर, जब दोनों ही उत्तल हैं। अब इसमें यह पूछा जा सकता है कि जो संयोजन हमने किया लेंसों का, तो संयोजन करने के पश्चात जो संयोजित लेंस होगा, ठीक है, वो किस लेंस की भांति कार्य करेगा, अवतल की या उत्तल की भांति कार्य करेगा, किसकी तरह कार्य करेगा। तो यदि यहाँ पर धनात्मक चिन्ह आता है तो उत्तल लेंस की भांति कार्य करेगा और ऋणात्मक चिन्ह आएगा तो अवतल लेंस की भांति कार्य करेगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, दस सेंटीमीटर। आगे क्वेश्चन क्या है देखिए, अगले क्वेश्चन में एक डायग्राम हमें दे रखा है, चित्र दिया हुआ है और उसके अकॉर्डिंग हमें पूछा गया है, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन जो है उसमें चित्र के अनुसार भी क्वेश्चन नंबर फोर, कोई वस्तु, कोई वस्तु, कोई वस्तु है चित्रानुसार, चित्रानुसार रखी है, रखी है तो इसके प्रतिबिंब, प्रतिबिंब की प्रकृति होगी, प्रकृति होगी। ऑप्शन है पहला वास्तविक, वास्तविक और उल्टा। पहला ऑप्शन ये वास्तविक या उल्टा। सेकंड ऑप्शन है आभासी, आभासी और सीधा, यानी कि आभासी होगा और सीधा। पहला ऑप्शन है वास्तविक या उल्टा, वास्तविक होगा तो उल्टा है, आभासी है तो सीधा। तीसरा ऑप्शन हमें दे रखा है वास्तविक, वास्तविक और सीधा। चौथा ऑप्शन दे रखा है हमें आभासी, आभासी और उल्टा। ऐसे भी हम लिख सकते हैं, ठीक है। समझ में ना आए तो ऐसे कर सकते हैं कि ऑप्शन इस प्रकार से हमें दे रखे हैं। डायग्राम क्या है, डायग्राम इस प्रकार से दिया हुआ है। ये उत्तल लेंस हमें दिया हुआ है और ये इसका एफ वन, इधर ये एफ टू, ये टू एफ वन और इधर हम बना दें टू एफ टू। ये इसका प्रकाशिक केंद्र, वस्तु यहाँ रखी हुई है, यहाँ पर किस किस के बीच में रखी हुई है वस्तु, एफ वन और प्रकाशिक केंद्र के बीच में रखी हुई है। तो इसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है ये हमें पता होना चाहिए। तो देखिए जब इसको हम मिलाते हैं इस प्रकार से, ये आपतित हुई तो ये कहाँ से गुजर जाएगी, ये प्रथम फोकस से गुजर जाएगी। एक इसके यहाँ से निकल गई तो ये बिना विचलित हुए सीधी ऐसी के ऐसी अपवर्तित हो जाएगी। ये हो गई एक तो, ठीक है, ये अपवर्तित हो गई और एक ये हो गई। अब ये दोनों ही किरणें नहीं मिल रही तो हम क्या करते हैं, इन दोनों किरणों को, इसको और इसको पीछे की ओर बढ़ाते हैं। क्या करते हैं, पीछे की ओर बढ़ाएंगे तो यहाँ पर मिलेगी, वो क्या मिलेगी, इधर मिलेगी। और यहाँ पर डॉटेड लाइन हमने बना दी, तो डॉटेड लाइन का मतलब पहले जब थ्योरी पढ़ रहे थे उस समय आपको बताया गया था तो जब डॉटेड लाइन से होता है तो वो कैसा बनता है, आभासी, और आभासी कैसा होता है, सीधा होता है। तो देखिए सीधा भी बन रहा है और डॉटेड लाइन के द्वारा ड्रॉ किया गया है, तो मीन्स आभासी है और सीधा। तो इसका ऑप्शन ये होगा कि जब वस्तु इस प्रकार से यहाँ पर रखी हुई है तो इसका जो प्रतिबिंब बनेगा वो आभासी होगा और सीधा होगा। अब इसमें यह भी पूछा जा सकता है कि जो प्रतिबिंब बनेगा वो वस्तु की तुलना में क्या होगा, छोटा होगा, बड़ा होगा, बराबर होगा, या नन ऑफ these, कोई भी, कुछ भी नहीं होगा। ठीक है, तो ऐसा क्वेश्चन भी इसमें पूछ सकते हैं, वो डायग्राम के ऊपर है पूछने का तरीका। इसमें जैसे हमें पूछा गया है कि इसकी जो प्रकृति वो कैसी होगी, तो प्रकृति कैसी होगी, आभासी और सीधा। ये डायग्राम से हमने देखा यहाँ पर। तो डायग्राम के बेस्ड क्वेश्चन भी यदि आ जाते हैं तो उसमें घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमने थ्योरी पढ़ रखी है इसकी, और थ्योरी यदि आपको क्लियर है तो बिल्कुल अच्छे से हम आसानी से उसका आंसर जवाब दे सकते हैं। और ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आपको देखने को मिलते हैं, बस घबरा जाते हैं कि ये कहाँ से आ गए, ऐसा कुछ भी नहीं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, ये अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव। छः सेंटीमीटर की एक वस्तु, यानी कि छः सेंटीमीटर की एक वस्तु हमें दे रखी है, छः सेंटीमीटर की एक वस्तु, एक वस्तु उत्तल, उत्तल लेंस से, यानी कि उत्तल लेंस बताया था ना, जो भी क्वेश्चन है मोस्टली उत्तल लेंस से ही पूछे जाएंगे, क्योंकि इसमें वास्तविक बनता है। क्या बनता है, वास्तविक। अवतल से कम पूछे जाते हैं, उत्तल लेंस से ज़्यादा पूछे जाते हैं। उत्तल लेंस से तीस सेंटीमीटर पर स्थित है, पर स्थित है, ठीक है। परिणामी प्रतिबिंब, परिणामी प्रतिबिंब, प्रतिबिंब की ऊंचाई, की ऊंचाई, अच्छा क्वेश्चन है ये, इसमें काफ़ी चीज़ें दे रखे हैं, कंफ्यूज कर देते हैं ऐसा क्वेश्चन दे करके। ऊंचाई का परिमाण, परिमाण दो सेंटीमीटर है तथा, तथा वस्तु, तथा वस्तु व्युत्क्रमित, व्युत्क्रमित है। व्युत्क्रम का मतलब जानते हो, उल्टी, उल्टा जिसको हम बोलते हैं ना, वास्तविक और उल्टा। लेंस की, लेंस की फोकस दूरी है, लेंस की फोकस दूरी है, ये पूछा गया है। ऑप्शन दिया हुआ है, पहला ऑप्शन है दस सेंटीमीटर, दूसरा ऑप्शन है सात पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, तीसरा ऑप्शन है हमारे पास जो दिया हुआ है 8.5 सेंटीमीटर और चौथा ऑप्शन है 10.5 सेंटीमीटर। ये ऑप्शन हमें दे रखा है। तो इसके लिए देखिए हमें क्या-क्या दे रखा है इस क्वेश्चन में। सबसे पहले तो हम बात करें 6 सेंटीमीटर की एक वस्तु है, यानी कि वस्तु की ऊंचाई दे रखी है। फिर लेंस से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है, यानी कि यू का मान दिया हुआ है। परिणामी प्रतिबिंब की ऊंचाई का परिमाण टू दो सेंटीमीटर है, यानी कि जो उसका परिमाण होगा, परिमाण दिया हुआ है किसका, प्रतिबिंब की ऊंचाई का, वो कितना है, 2 सेंटीमीटर है। तो इसमें जो सूत्र हम यूज करेंगे वो पहले हम सोल्व करें कैसे आया, कहाँ से आया। तो हमें पता है कि आवर्धन क्षमता m जो होती है वो होती है v upon you. क्या होती है, v upon you, ठीक है। और एक सूत्र पढ़ा था हमने वन अपॉन एफ लेंस सूत्र जिसको बोलते हैं, one upon F equal to one upon V minus one upon U. तो इसको मैं यदि गुणा कर दूं दोनों तरफ u से तो ये आ जाएगा u upon F बराबर u upon V minus U upon U, ये आ जाएगा। तो u upon you तो क्या हो गया, 1 हो गया। तो यहां से आगे इसको लिखा जा सकता है u upon F बराबर u upon V minus one. इस माइनस वन को इधर ले आए तो क्या आ जाएगा हमारे पास, आ जाएगा u upon F plus one, minus one इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा, बराबर में क्या आएगा u upon we. इसका एलसीएम लेकर के सॉल्व करें तो ये आएगा एलसीएम एफ आ जाएगा, तो u plus F बराबर आ गया u upon we. अब मैं इसको उल्टा लिख दूं तो ये उल्टा लिखेंगे तो क्या आएगा f upon U plus F बराबर v upon you. और देखिए v upon you किसके बराबर है, m के बराबर, यानी कि m को हम ऐसा भी लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, m को इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। तो m बराबर क्या आ गया, वहां से इसको और इसको तुलना करें, v upon you ये है तो v upon you ये है, तो दोनों को बराबर करेंगे तो m बराबर इसके हो जाएगा। तो m बराबर कितना हो गया, f upon U plus F. इस सूत्र का हमें इसमें यूज करना है, उपयोग में लेना है। कैसे लें देखते हैं। तो ये समझ में आ गया होगा कैसे इसको सॉल्व करते हैं, ये भी हमें आना चाहिए। थोड़ा सा मैथमेटिकल है आपको लगेगा, लेकिन इतना हार्ड नहीं है बिल्कुल भी। तो यहाँ से देखिए हमारे पास m का फॉर्मूला आ गया f upon U plus F. एक और सूत्र होता है, m का सूत्र क्या होता है, इमेज अपॉन ऑब्जेक्ट। क्या होता है, इमेज अपॉन ऑब्जेक्ट। तो यहां पर देखिए हमें इमेज दे रखी है जिसका परिमाण 2 सेंटीमीटर है, ऑब्जेक्ट दे रखा है, वस्तु की ऊंचाई और प्रतिबिंब की ऊंचाई हमें दे रखी है, जिसको हमने एच वन एच टू भी लिखा था। यहां पर आई ओ से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आई क्या हो गई, इमेज हो गई, प्रतिबिंब, ओ क्या हो गया, ऑब्जेक्ट, वस्तु।
और हमें क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है लेंस से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है, यानी कि यू का मान दिया हुआ है। तो हमें जो दिया हुआ है इसमें लिख देता हूँ, हमें आई दे रखा है कितना, 2 सेंटीमीटर, लेकिन ये परिमाण में है तो इसका मतलब क्या होगा, माइनस दो। क्यों? क्योंकि हमें उत्तल लेंस दिया हुआ है। क्या दिया हुआ, उत्तल लेंस। उत्तल लेंस के लिए व्युत्क्रमित है, कैसा है, व्युत्क्रमित, इसलिए नीचे बनेगा। कहाँ बनेगा, मान लो ये लेंस हो, ये लेंस है, यहाँ वस्तु रखी हुई है और इसका प्रतिबिंब ऐसे बनना, तो तभी तो व्युत्क्रमित हुआ, उल्टा हुआ ना, और उल्टा होगा तो एक्स जो एक्सिस है उसके नीचे होगा, और एक्सिस के नीचे जो होता है उसको किस में लेते हैं, ऋणात्मक में। तो यहाँ पर आई माइनस में होगा, माइनस दो सेंटीमीटर। ओ, ओ ये ऊपर की ओर बनना है जिसका मान कितना है, छह सेंटीमीटर, तो ये छह सेंटीमीटर हो गया। यू कितना है, तीस सेंटीमीटर, और उत्तल लेंस के लिए, किसके लिए, उत्तल लेंस के लिए। और बताया था कि वस्तु इधर रखी होगी तो यू क्या लिया जाएगा, माइनस में, तो यू की वैल्यू कितनी होगी, u equals to minus तीस सेंटीमीटर। तो यहां से इन दोनों को हम तुलना कर लें, इन दोनों सूत्र की तुलना करें तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको ऐसा लिखा जा सकता है, इसको इस प्रकार से हम लिख सकते हैं कि m का मान यहाँ पर कितना है, I upon O, I image O object, I upon O और ये m बराबर ये, तो दोनों मान बराबर कर दें तो यहाँ से क्या आ जाएगा, I upon O बराबर कितना आ जाएगा, F upon U plus F। अब देखिए हमें I दिया हुआ है, O दिया हुआ है, आई ओ यू दे रखा है और F हमसे पूछ रहा है, तो इस सूत्र में हम F निकाल सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल आसानी से हम निकाल सकते हैं। तो कैसे निकालें, देखिए हम यहाँ पर वैल्यू पुट कर देते हैं, तो वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा जो हमें चाहिए। तो यहाँ पर वैल्यू पुट कर रहा हूँ, I की वैल्यू कितनी है, माइनस दो, O की वैल्यू है छः बराबर F हमें निकालना है, U की वैल्यू कितनी है, माइनस तीस प्लस F, वज्र गुणा कर लीजिए तो माइनस तीस माइनस दो कितना हो गया, प्लस साठ हो गया, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो minus two minus thirty sixty हो गया, और इस टू को इससे करेंगे तो माइनस टू एफ बराबर इस सिक्स को इससे करेंगे तो सिक्स एफ आ गया। अब इस टू एफ को इधर ले जाएं तो माइनस क्या क्या हो जाएगा, प्लस, तो ये आ जाएगा sixty equals to six F plus two F, six plus two कितना होगा, एट हो गया, तो ये आ गया हमारे पास, यहाँ लिख देता हूँ मैं इसको sixty equals to eight F, और एफ हमसे पूछ रहा है तो एफ इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, सिक्सटी अपॉन एट। अब सिक्सटी में एट का डिवाइड करेंगे तो ये जो रिजल्ट आएगा वो आएगा सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो फोकस दूरी कितनी आ गई इस सिचुएशन में। तो इसमें क्या है कि कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन कर देते हैं कि ये भी दे रखा है, हमें ऑब्जेक्ट है उसकी ऊंचाई दे रखी है, जो इमेज है उसकी ऊंचाई दे रखी है और यू दे रखा है, या ऐसा ही वी भी दिया जा सकता है, यू की जगह क्या दे दे, वी दे दे, तो उसके अकॉर्डिंग भी हमें ये सूत्र बनाना आना चाहिए। तो यहाँ पर जो फोकस दूरी आई वो कितनी आई है हमारे पास, फाइनली 7.5 सेंटीमीटर। तो ये ऑप्शन कहाँ पर है, ये ऑप्शन यहाँ है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन हमसे पूछ लिए जाते हैं। तो ये हमारा आज का लेक्चर था जिसमें हमने Quiz प्रश्नोत्तरी के बारे में यहाँ पर चर्चा की और कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम से बेस्ड प्रश्नोत्तरी यहाँ पर सॉल्व की। कुछ नए फॉर्मूले हमें यहाँ पर देखने को मिले, उनका सॉल्यूशन कैसे किया जाता है उसके बारे में हमने यहाँ पर डिस्कशन किया। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।